हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको वोईस ओफ मडर रे ये 2007 की कोरियन मिस्ट्री मूवी एक्स्प्लेंग करने वालो इस मूवी में एक बड़े से न्यूस एंकरर का बेटा किड्नेप हो जाता है और इसके बाद इस किड्नेपर को ढूणने के लिए cat and mouse स्टार्ट हो जाती है ये मूवी एक real life story है और इसके fact आपको मूवी के end में पता चलेंगे तो चलिए शुरू करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमारा main character हान में दिखता है ये एक news anchor होता है ये एक बड़े से channel के लिए काम करता है और nationwide सब लोग इसे जानते है आज रात की news में ये ये भी news cover करता है कि देश में बहुत सारी किड्नेपिंग्स हो रही है किड्नेप इतना चाहिए उतना तुम खाओ इसका बच्चा बहुत ही फैट होता है पर मदर इसको हमेशा डाटती रहती है पर हान उसे कहता है कि तुम्हें जो भी चाहिए वो तुम खा सकते हो मैं तुम्हारे लिए सब कुछ ला कर दे सकता हूं मदर का नाम जी सुन होता है जब इसको से वापस आता है तो उसका इस सिक्रेट प्लेस होता है यहां जाकर वो खेलता है उसे भी अपने फादर की तरह न्यूज में आंकरिंग करनी होती है जब वह बिल्डी में आता है तब लीवर से उपर आ रहा होता है यह ऐसा प्रिटेंड कर रहा होता है कि सीड़ी सब कर रही हूँ तो मैं पता है कि लोग तुमारे बारे में क्या कहते हैं हम दोनों मिलकर इसमें फर्स लेंगे जिस उन उसे नीचे जाकर और भी एक्जसाइज करने के लिए कहती है रात में इनका बेटा सोसाइटी के ही पार्क में खेल रहा होता है थोड़े देर में हमें द साथी हैं वहरी करने लग जाता है जहां जब फोन उठाता है तुम तो मुझे बहुत काम लग रहे हो मुझे ललगा था कि वरीड होगे ये लगा पर इसंस्ट्रक्शन देता है वो कहते है तुम्हारा बेटा मेरे पास है कल तक तुमारे पास 100 के डॉलर्स आ जाने चाहिए गाड़े में और एक फोन तुम लंगवालो मैं कॉल करूंगा तो तीन रिंग होने से पहले ही तुम्हें कॉल उठाना है अगर इन्होंने कुछ गडबड की तु इनका बेटा मर जाएगा किड़ने पर कल इन्हें फिर से कॉल करेगा यह केकर कॉ बैंक में जाकर वो आज लोन भी निकालने माला होता है और फिर लोन वेगरा निकालता है किड़ने पर हान को इन्फर्म करता है गाड़ी लेकर उसे एरपोर्ट तक जाना है वहाँ जाने के बाद सब कार के डोर्स वेगरा ओपन कर देने हैं और वहाँ से निकल जाना है हान इसे चाइनिस फोड चाहिए, जिसुन कहे दिये कि उसके लिए अच्छा नहीं है, या अपने बेटे से बात करना जाती है, पर किर्णापर कहता है, कि वो अब सोया हुआ है, हान को किर्णापर ने बोला था, कि अब उसे बैक छोड़ कर वहाँ से निकल जाना है, घर पर उसे हो जाएगा, किर्णापर कहता है, कि तुम्हें वरी करनी की जुरूरत नहीं थी, जिसुन से जब किर्णापर की बात हो रही थी, तो जिसुन ने फोन ज़रा लेट उठाया था, किर्णापर उसे फिर से वार्निंग देता है, तीन रिंग होने से पहले इक कॉल उठ जाना है, उसे चिकन प्लेस पर जाने के लिए कहूँ, हान जब चिकन प्लेस पर पहुचता है, तो सब कुछ लोगों को देख रहा होता है, उसे लगता है, यहाँ उसे किर्णापर मिल सकता है, तो उसकी कॉलर हो पकड़ लेता है, यह उसे सवाल पुचता है, कि वो कौन है, क्या कर रहा है यह आदमी कहता है कि मैं पुलिस हूँ तुम्हारे वाइफ ने यह सब सिच्वेशन पुलिस को इनफर्म की थी किर्णा पर जिसुन को कॉल करता है और कहता है कि आप तुम्हारे बच्चे को मैं कुछ भी खाने के लिए नहीं दूंगा जिसुन रोने लग जाती कहत है कि पुलिस उसे कुछ देदो बड़ एक इंटाबर मानने वाला नहीं हो था अब नेक सिनमे में दीखता है कि पुलिस इन्वेस्टिकीशन स्टार्ड हो जो सब एरिया में suspect है, इन सब को पुलिस ने उठवा लिया है, इनके voice sample अब वो लेने वाले है, पुलिस की meeting चल रही होती है, इसमें कहा जाता है कि दो मिनिट के नीचे ही ये सब call करता है, यानि कि ये call कोई भी trace ना कर पाए, ये बहुत intelligent और cunning है, ये हान का बेटा है, तो इ पूछ रहे होते हैं कि क्या उसे किसी पर शक है, हान कहता है कि मैंने सालों में बहुत सरे enemies बनाए है, मैं अगर नाम लूँगा तो इंपॉसिबल बन जाएगा, हान कहता है कि एक honest citizen की तरह मैंने live जी है, मैं news anchor हूँ, तो इसमें मैंने बहुत सरे लोग को hurt कर ही दिया है, हा किरनापर कहता है कि फिर से इस तरह की mistake मत करना, वो इसे फिर से call करेगा, यह कहकर call रख देता है, यह कहता है कि वो इन सब पर नजर रख रहा है, अनकी गाड़ी के पास ही एक police officer हमेशा होता है, हान जब सोया हुआ होता है, और police officer का भी कुछ ध्यान नहीं होता, तो एक Chinese parcel इसके गाड़ी पर कुछ लगा कर जाता है, इस पर केंड़ा पर की note होती है, इस पर लिखा होता है, तुम तो बहुत ही optimistic हो, यह सारी situation चल रही है और तुम सो रहे हो, हान उटता है और इस note पर वो बिलिव नहीं कर पाता, वो भागने लग जाता है, और किसी को ढूणता है पर कोई भी से नहीं मिलता, पुलिस investigation करते हैं और इन्हें उस Chinese पारसल वाले के बारें पता चल जाता है, कि इस Chinese वाले को पकड़ लेते हैं, पर इसे पता नहीं होता, सिर्फ यह note गाड़ी पर लगा गर आनी है, इसके लिए पैसे दिये गए थे, हान से जब पुछा गया कि क्या उसने किसी को हर्ट किया है, तो अब उसे याद आता है कि एक ही आदमी था, जिसको उसने सबसे जादा बरबाद किया था, उसके चैनल में एक आदमी काम करता था, पर उसने ब्राइब ली थी, और गलत न्यूज उसने दे दी थी, हान अगर जाता तो इस मैटर को द किसी को पता ना चले, इसलिए हान की डिक्के में ही बन होता है, अब दो तीन दीन हो चुके है, पर फिर भी हान गाड़ी में ही है, और उसके साथ ये डिडिट्ट्टू भी है, ये दोनों अब बहुत ही परिशान हो चुके होते है, जिसन फोन के पास कॉल काई वेट कर रह किर्णाबर कहता है, क्या तुमारी वाइफ अपने बच्चे से प्यार नहीं करती, मैंने उसे कॉल लगाया था, पर वो एंगे जा रहा था, हान कहता है कि प्लीज उसे माफ कर दो, अब किर्णाबर इन दोनों को एक सिनेमा हॉल के पास बुलाता है, जिसन घर पर अब यह सब वो उसे कहता है, जो पुलीस ओफिसर है, एक कार की ट्रंग में ही है, अब यह दोनों सिनेमा हॉल की यहा जा रहे होते है, हान जब ट्राफिक में अड़कता है, तो डारेकली वो फुटपाथ पर गाड़ी ले लेता है, वहाँ से चलता जाता है, किर्णाबर इसे कुछ ठीक लएगा, तो एक्चॉल लोकेशन में तुम्हें बता दूँगा, इसके बाद एक माउंटन की लोकेशन ही देता है, जो पुलीस ओफिसर ट्रंक में होता है, यह सब कुछ सून पाता है, पुलीस के वह यह सब इनफॉर्म हो जाता है, और किर्णाबर इन से कहता ह कि अब तुम रोपवे में चले जाओ, पहार के उपर तुम्हें तुम्हारा बेटा मिलेगा, जब उपर जाते हैं, गाड़ी का दर्वाज़ ओपन होता है, तो वहाँ एक आदमी आता है, और गाड़ी लेकर चला जाता है, इस गाड़ी के डिक्की में ही डिडिक्टिव है जब वह उपर पहुचते हैं, तो वहाँ इन्हें अपना बेटा नहीं मिलता, अब रात हो चुकी है, पर अभी इन्हें कुछ भी पता नहीं चला है, जो पुलिस ओफेजर गाड़ी के डिक्की में ही था, उससे भी अब कॉंटाक नहीं हो रहा, अगले दिन पुलिस पुलिस को कॉल लगाता है, इससे पूछा जाता है कि क्या हुआ था, किन्या पर कहा है, तो यह खेता है कि उससे कुछी पता नहीं है, गाड़े की डिक्की जब खुली तो इससे बेहोस कर दिया गया था, और इसकी आग खुली तो डारेक्ली सुमसान जगा पर यह था, हान उसके चानल में कि जिस आत्मी को जेल में डलवाया था उस आत्मी का वो पता कर लेते हैं उसे क्वेशन के लिए बुलाया जाता है इसे बूझा जाता है कि जिस दिन किड्नैपिंग हुई थी तब वो कहा था है अलग सिटी में था और इसका प्रूव भी इसने दिया हुआ है फोरेंसीक टीम के जो मेंबर्स होते हैं डिसकस कर रहे होते हैं तब कहते हैं कभी भी वोईस 100% मैश नहीं होता वोईस जब पहचाना जाता है तो 100% मैश नहीं कर रहा होता यह सिमिलर होता है पर फिर भी यह मैश नहीं कर रहा तो यह प्रॉलम होती है हान अब फ्रस्टेट तुम्हें तो तुम्हारे पैसे मिल चुके है, अब मेरे बच्चे को जाने दो, इन्यवर कहता है कि तुमने पुलिस को कॉंटक किया था, जैसा होना चाहिए था वैसा नहीं हुआ है, अब वो उसके बच्चे को मार देगा, इसके धमकियों दे रहा होता है, हान कहता है, इसा गन विगरा नहीं थी पर फिर भी मैंने बहुत सारे लोग को मारा है यह जो काम करता है इसमें रूतलेस्ट था मैं अपने आपको गौड समझता था मुझे लगता था कि जो सब मुझे चाहिए यह सब मुझे मिल सकता है मैं लोगों के साथ कुछ भी कर सकता हूँ अब देखो मेरा क्या हाल हो चुका है भगवान मुझे पनिश कर रहा है इसे उस कौप पर भी दया आ रहे होती है यह कहता है कितने दिनों तक तुम घर नहीं गए हो यह पुलिस कहता है कि तुम्हारा गुसा भी सही ही था कभी-कभी हम अच्छे से काम नहीं करते किर्णा पर अब डारेक्ली कॉल नहीं करता वो जी सुन को लेटर लिखता है इस लेटर में लिखा होता है कि इस टाइम पर तुम एक जगा पर आ जाना वो अब किसी पर भी टरस नहीं कर सकता उसने अगर इस बार सही से पैसे वेगरे दे दी है तो उसका बेटा उसे रात तक मिल जाएगा अब जी सुन पुलिस को बहान बनाती है कि वो जजज जा रही है और वहां से निकल जाती है हान को पता चलता है कि जिसुन जब वहाँ नहीं है तो वहाँ से भागते भागते हो जर्च में जाता है यहाँ पर कही भी उसे जिसुन दिख नहीं रही तो यह बहुत वरीड हो जाता है जिसुन ट्राफिक में अड़क जाती है तो भागते भागते हो लोकेशन पर पोच थी है किन्यपन ने गार्बेज बैग में उसे और एक नोट छोड़ी हुई होती है कुछ लोगी गार्बेज बैग लेकर जा रहे होते है पर जिसुन इन्हें रोक लेती है इस note में और एक पता उसे दे दिया जाता है एक बड़े से building के उपर उसे जाना है यह कहा जाता है यह भागते भागते ही जा रहे होती है क्योंकि बहुत ही traffic होती है यहाँ पोश्थी है पर lift engaged होती है यह stage से जाती है और उपर चरते चरते थक जाती है यह dream करती है कि उसका बेटा उसके पास है अपने वेडे को hug करती है उसका बेटा उसे उपर जाने के लिए कह रहा होता है अब वो building के उपर जाती है और इसमें और एक note होता है अब इसे ATM में जाकर एक नाम पर transfer करने के लिए कहा जाता है जीसुन वहाँ पहुशती है इटेम में जाती है पर उसका जो पीन होता है यही काम नहीं कर रहा होता यहाँ बारिज भी चल रही होती है तो रो रो कर यह नीचे गिर जाती है यहाँ अब unconscious ही है और इसके घर में इसे सुलाय गया है इसे मिलने के लिए चर्च के सब लोग आय हुए है यहाँ फादर भी आय हुए होती है तो जीसुन पैसे निकालती है और फादर को दे देती है फादर को कहती है कि प्लीज मेरे बेटी के लिए कुछ करो आप prayer करो, कुछ भी करो, प्लीज मेरे बेटे को वापस ला दो जब हान यह सब देखता है, तो सब पर चीट जाता है इन सब को घर से बाहर निकाल देता है हान को भी अपने बेटे की याद आती है वो अपने बेटे को किस तरह से चिटाता था उसके बेटा उसका मसाज करकर देता था यह सब उसे याद आता है यह बहुत ही साइड महसूस करता है पूलेज ने और एक सस्पेक्ट वह पकड़ा हुआ होता है इसका वोईस वेगरा सब कुछ मैच कर रहा होता है पर यह 100% नहीं होता इनका बहुत सारा शक इस पर ही होता है तो हान अब इसके पास जाता है इसके पहर पकड़ता है और कहता है कि प्लीज मेरा सन मुझे वापस देतो यह गिडगिनाने लग जाता है तब ही हान के घर पर कॉल आता है यह किड़नाबर का कॉल होता है यानि कि जिसे इन्होंने पकड़ा है कि 26 days गुजर चुके है अभी इनका बेटा किड्ने भी है जब हान लंज कर रहा होता है तो किड्ने पर उसे call लगाता है हान कहता है तीस मिनिट के बाद कॉल करना अब मैं खाना खा रहा हूँ जी सुन हान पर जिर जाती है कि यह तुम ने क्यों किया तुम इससे गिवप नहीं कर सकते है हान अब यहां से चला जाता है अपनी कार तक जब वो पहुचता है तब उसे फिर से किर्णा पर को कॉल आता है किर्णा पर अब उसकी बेटी की दूसरी आवाज उसे सुनाता है हान को अब हो पाता है हान को लग रहा था कि इसका बेटा मर जुका है पर इसका बेटा अभी भी जिन्दा है इसकी आवाज उसने सुनी है तो फिर से वो मोटिवेट हो जाता है Kidnapper इसे एक जगा पर बुलाता है यह जल्दी से वहाँ पहुँच जाता है यहाँ फिर से ट्राफिक होती है तो भागते भागते मेले में आ जाता है इस मेले में ही एक्सचेंज होने वाला होता है इसका बेटा उसे मेरी को राउन की यहां मिलेगा ऐसा Kidnapper ने उसे कहा होता है पर इसे वह वहाँ नहीं मिलता अब 44 डेज गुजर जाते है और इसके बेटे की लाश इन्हें नदी में मिलती है इसके साथ एक टेप रेकॉर्डिंग भी होती है Kidnapper ने इसके बेटे की वोईस रेकॉर्ड कर लिया था और यही वो सुनाता रहता था जिसों आप रो रोकर बुरा हाल कर देती है वो कुछ भी कर नहीं पाती यह सदमे में होती है तो उसे रखता है कि इसका बेटा अभी भी जिन्दा है और वो जल्दी घर वापस आ जाएगा Han इसे comfort करने के लिए इसके पास जाता है इसे वो गले लगाता है इसे वो intimate होना चाहता है पर यह इसे जड़क दिती है यह कहती है कि मुझे मेरा ही बेटा चाहिए मैं आप फिर से कोई भी बच्चा नहीं होने दे सकती यह रो रोकर कहती है कि मेरा बेटा मुझे फिर से वापस ला दो किन्यापर ने इनके बेटे को जहा रखा था यह स्पॉट होने मिल जाता है यहाँ पर हान जो पूलिस उसके साथ था इसे बात कर रहाता है यह कहता है कि जब भी मेरे बेटे के साथ होता था मैं पूरी तरीके से उसे टाइम नहीं दे पाता था मुझे लगता था कि मैं मेरी सब responsibilities कर रहा हूँ यही इनाफ है और मुझे उसके साथ और भी टाइम स्पेंड करना चाहिए था हान को अपने बेटी की बहुत याद आती है और यही रोने लग जाता है यह पूलिस कहता है कि हम 100 बसें उसे ढून लेंगे कभी भी बज़ कर जा नहीं सकता अब बहुत दिन हो चुके थे तो हान अपने जॉब पर जाता है आज उसे जो news देने होती है यह किर्णापर के बारे में होती है किर्णापर की voice सब लोगों को सुनाना चाहता है अगर किसी ने voice पैचान ली तो किर्णापर पकड़ा जा सकता है यह news हान ही देने वाला होता है जब यह news दे रहा होता है तब इसे सब कुछ रिटेल में समझाना पड़ता है और यह रोने लग जाता है यह सब से request करता है कि अगर आप इस आवाज को जानते हो तो please police से contact करो यह TV पर ही रोता है पर फिर भी news channel वाले यह camera इससे नहीं निकालते है हान के रोने से इनके शोकों ही benefit होगा इसलिए camera इस पर ही रखते है यही movie खतम हो जाती है और हमें facts दिये जाते है यह जो किर्णैपर की voice थी यह 1991 में record की गई थी किर्णैपर का description मेगरा police ने बना लिया था इसने बहुत सारे बज्चों के साथ यही किया था इसकी investigation चलती रही और 420 suspect को police ने investigate किया था 87 recordings analyze की गई थी कभी भी उन्हें किर्णैपर नहीं मिला यह movie 2007 की थी तभी भी इन्हें किर्णैपर नहीं मिला था और अभी भी किर्णैपर पकड़ा नहीं गया है आज तांके किर्णैपर खुलाई गूम रहा है ये अभी भी ये सब कर रहा हो सकता है हम सब लोग अब सिर्फ प्रेही कर सकते कि ये किर्णैपर पकड़ा जाए यही हे heart breaking वीडियो आज हम खतम करते